प्यारे बच्चों, नमस्कार। स्वागत है आपका अपने YouTube channel GS by ISHWAR SIR में। तो जैसे आपको पता है, इस चैनल पे आपको समय समय पे महत्वपूर्ण जानकारियाँ दी जाती हैं और शिक्षा से संबंधित वीडियो भी अपलोड किए जाते हैं। तो उसी क्रम में पेश है आज इंग्लिश के अंदर इन एंड at का प्रयोग, कि हम इन का प्रयोग कहाँ करेंगे वाक्य के अंदर और at का प्रयोग कहाँ करेंगे इन इंग्लिश लैंग्वेज। तो जैसे कि आपको पता है कि इंग्लिश एक फ़ॉरेन लैंग्वेज है जो कि ब्रिटेन की है, जिसे हम इंग्लैंड कहते हैं, वहाँ की है। परंतु पहले भारत में ये होता था कि लोग अंग्रेज़ी से नफ़रत करते थे, परंतु आज हमारे लिए इंग्लिश एक महत्वपूर्ण चीज़ बन गई है, क्योंकि जितनी भी आपकी साइंस एंड टेक्नोलॉजी है, साइंस है, टेक्नोलॉजी है, वो सब की सब इंग्लिश के अंदर है। अगर आप ये सोचेंगे कि मुझे इंग्लिश नहीं आती या मैं इंग्लिश नहीं पढ़ूंगा तो आपका काम नहीं चलेगा। और इंग्लिश तभी सीखेंगे जब आपको एक तो आपकी वोकाबलरी मजबूत हो। वोकाबलरी का मतलब होता है शब्दकोश। अगर आपका शब्दकोश मजबूत है तो आपको इंग्लिश में आसानी रहेगी। और दूसरा है रूल्स। अगर आपके रूल्स आपको पता है कि कौन सा शब्द कहाँ प्रयोग होता है तो आप इंग्लिश सीख सकते हो। और इन्हीं चीज़ों के लिए आपको आज इन और at का प्रयोग सिखाया जाएगा। इन का अर्थ होता है में, इन का अर्थ होता है में, और at का मतलब होता है पर। इन का मतलब होता है में और at का मतलब होता है पर। तो चलिए देखते हैं दोनों में फ़र्क क्या है, दोनों कहाँ कहाँ प्रयोग होते हैं। तो शुरू करते हैं। In is used, जो इन शब्द है वो प्रयोग किया जाता है फॉर ए लॉन्ग टाइम। अगर लंबा समय हो तो वहाँ पे ये प्रयोग किया जाता है इन का प्रयोग। और जो at है, A T at, is used for a short period. Short period का मतलब है टाइम का शॉर्ट, छोटा समय हो वहाँ पे at का प्रयोग किए करते हैं। तो इसके एग्जाम्पल देखिए, एग्जाम्पल कहते हैं उदाहरण को। उदाहरण देखिए, इन एटीन्थ सेंचुरी, सेंचुरी होता है शताब्दी, अठारहवीं शताब्दी में, एक लंबा टाइम है, पुराना टाइम है, तो वहाँ पे हम इन का प्रयोग लगाएंगे। इन 1947, 1947 में, ऐसा अगर कोई वाक्य आता है तो वहाँ पे आपको इन लगाना है। इन द इवनिंग, शाम में, एक निश्चित टाइम है। इन द इवनिंग शाम। इन द आफ्टरनून दोपहर में, इवनिंग होती है शाम और आफ्टरनून होता है दोपहर। इन द इवनिंग, तो ऐसी जो सिचुएशन होगी उनके अंदर हम इन का प्रयोग करेंगे।
उसके बाद में देखते हैं at. at का मतलब होता है पर। at एट ओ क्लॉक, आठ बजने पर, आठ बजने पर। हम ये नहीं कहेंगे in at eight o'clock, no. At lunch, lunch कहते हैं दोपहर के भोजन को। at लंच, भोजन, दोपहर के भोजन पर, दोपहर के भोजन पर। at दीपावली, दिवाली या दीपावली पर। हम ये नहीं कह सकते कि दिवाली में। At the weekend, at the weekend, weekend होता है सप्ताह का अंत, सप्ताहांत। तो सप्ताह के अंत पर, सप्ताह के अंत पर ये काम किया जाएगा। तो यहाँ पे हम at का प्रयोग करते हैं। तो ये in का प्रयोग है और ये at का प्रयोग है। जहाँ पे छोटा पीरियड हो, थोड़ा समय हो, वहाँ पे at लगाएंगे, और जहाँ पे कोई लंबा पीरियड हो वहाँ पे हम in लगाएंगे। और in का अर्थ में होता है और at का मतलब होता है पर। आगे हम देखते हैं इसमें in और into में फ़र्क। तो अभी हमने देखा in, in का मतलब था में, और into का भी मतलब होता है में। अब दोनों में फ़र्क क्या होता है? जैसे I have a pen in my pocket, मेरी जेब में एक पेन है। तो ऐसा कोई वाक्य है तो उसके अंदर हम in का प्रयोग करेंगे, क्योंकि यहाँ पे ये स्थिर है। ये क्या है? स्थिर है, जेब में पेन है, पड़ा है आराम से। लेकिन अगर किसी चीज़ के अंदर गति हो, जैसे frog jump into the pond, मेंढक न, तालाब में कूद गया। यहाँ पे हम into का प्रयोग करेंगे जहाँ पर गति है। तो जहाँ पे गति होगी वहाँ पे हम into का प्रयोग करेंगे, और जहाँ पे कोई चीज़ स्थिर है वहाँ पे हम in का प्रयोग करेंगे। तो कुछ और उदाहरण देखते हैं इसी से संबंधित, जहाँ पे हम in और into का प्रयोग करते हैं। जैसे देखिए, अगला है Rahul went into his room and shut shut the door. Rahul अपने कमरे में गया। तो यहाँ पे into लग गया क्योंकि यहाँ पे गति है, तो इसलिए यहाँ पे into लग जाएगा। और अगर गति ना हो तो ये हमें वाक्य की सेंस को देखना पड़ेगा कि वाक्य में गति है या नहीं। राहुल वेंट, वेंट का मतलब होता है जाना। राहुल गया, अपने रूम होता है कमरा, कमरे में गया, और शट, शट का मतलब होता है बंद करना, बंद कर लिया the door, और गेट था जो उसे बंद कर लिया। इसी तरह से देखिए, cut the vegetable, cut the vegetable into, sorry vegetables into strips या into थिन स्ट्रिप्स। अब कह रहा है कि जो वेजिटेबल है उनको काटो, उनको काटो। कैसे काटो? पतली पतली स्ट्रिप्स में, जैसे हम सब्जी वगैरह काटते हैं और उसके ऐसे पतली, जैसे आलू की चिप्स वगैरह काटते हैं तो उनको स्ट्रिप्स कहते हैं। तो यहाँ पे भी क्या है, यहाँ पर भी गति है क्योंकि कट रहा है, कोई काम हो रहा है। तो जहाँ पे हमें ये लगे कि यहाँ पे काम हो रहा है, गति है, वहाँ पर ये लगेगा। तो चलिए आगे देखते हैं। अगला हमारा वाक्य है dive into the pool. Pool कहते हैं तालाब को, यहाँ पे आप कनाल भी लिख सकते हो। डाइव का मतलब होता है छलांग लगाना, पानी में छलांग लगाना, छलांग लगाना। जैसे ये क्रिकेट वगैरह में डाइव लगाते हैं। तो into, यहाँ पे भी क्या लगेगा, into. पूल का मतलब होता है तालाब या जो स्विमिंग पूल होता है उसे कहते हैं पानी का जो से। तो यहाँ पे भी क्या लगेगा, डाइव। आप देखिए यहाँ पे भी गति है, इसलिए क्या लगेगा, into लगेगा। तो अगला वाक्य देखिए, अगला हमारा वाक्य है the boy go to school in groups or into groups. तो इसमें क्या आएगा कि लड़के हैं वो ग्रुप में स्कूल जाते हैं। तो यहाँ देखिए ग्रुप्स है, उनके अंदर कोई गति नहीं है। लड़के स्कूल जा रहे हैं ये अलग बात है, तो क्या आएगा, in आएगा, स्कूल in ग्रुप्स। और इस अगला है हमारा जो अंतिम वाक्य है, don't put, don't put new wine dash old bottles. उसी तरह का वाक्य है, इसमें आपको या तो इन भरना है या into भरना है, या तो इन डालना है या into डालना है। तो don't put new wine in or into. तो इसमें आपका क्या है, देखिए पुट है, गति है, तो क्या आएगा, into आ जाएगा। क्या आ जाएगा, into आ जाएगा। Don't put मत डालिए, don't put का मतलब क्या है, मत डालिए। न्यू का अर्थ होता है नई, वाइन कहते हैं शराब को, into में ओल्ड बोतल पुरानी बोतलों में। तो वाक्य क्या बनेगा कि पुरानी बोतल में नई शराब मत डालिए। तो इसी के साथ ये हमारा आज का चैप्टर समाप्त होता है। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा इनका प्रयोग, into का प्रयोग और at का प्रयोग। इन का अर्थ भी में होता है, into का अर्थ भी में होता है, लेकिन दोनों में फ़र्क है, इन में और into में। into का ध्यान रखना है जहाँ पे गति हो, और at का मतलब होता है पर। तो इसी के साथ आज की क्लास समाप्त होती है। ये आपका चैनल है GS BY ISHWAR SIR, like और सब्सक्राइब कर देना। Thank you, have a nice day.